दलित इंडस्ट्री जेसोसियसन द्वारा आयोजित इस ओनलाइन उदमी पाट साला में आप समस्त उदमियों का हम हरदिक स्वागत करते हैं जैसा की विदित है कि दलित इंडस्ट्री जेसोसियसन हरेक रभीबार को अपने निर्धारीत समय पर अपने समुदाय अनुसुची जाती जन जाती के आर्थिक ससकती करन हितू ओनलाइन उदमी पाट साला का आयोजन करती है और इस online उदमी पाट साला में उध्योग बानिज बेपार से समंदित विविन योजनाओं नीतियाओं को आपके बीच में रखता है और आप जो कुछ भी यहाँ से सिखते हैं समझते हैं उमीद करते हैं कि आप जो है इस सारी चीजों को अपने समुदाई में परचार परशार और वित्रीत करने का परियास करेंगे एक सूचना कि आप जो है अपने पास कौपी कलम साथ रखेंगे अगल वगल सांती का माहूल बनाए रखेंगे समाज विकास के लिए महिलाओं की भागिदारी अत्यंत आवस्यक है बीच बीच में आप लोग क्या करते हैं कि जो है ये मैसेज कर देते हैं मैसेज नहीं करना है आप लोगों को जो है मेरा वाटस अप नमर है 9473462273 यदि आपके पास किसी भी परकार का उद्योग बनी जे बेपार से समंदीत या आज के कलास से समंदीत कोई प्रस्न पूछनी है तो कलास खतम होने के बाद आप उस पर वाटस अप करेंगे एक्सपर्ट जो है आपको उस संदर्ब में जो है जवाब देंगे बीच में टिका टिपनी नहीं करेंगे ठीक है पिछले कलास में जो है हमने पढ़ाया था आप लोगों को सारवजनी खरीद निती ठीक है तो आज हम सारवजनी खरीद निती का जो है यानि दूसरा भाग पर चल रहे हैं तो लिखिया आज का विशा है आज का विशा है सारवजनी खरीद निती भाग दो पब्लिक परकॉर्मेंट पॉलिसी पार्ट टू पब्लिक परकॉर्मेंट पॉलिसी पार्ट टू ठीक है तो पब्लिक परकॉर्मेंट पॉलिसी में हमने आपको बताया था कि आप जो है दो तरह से उसमें कारिय कर सकते हैं एक जो है कारिय के अधार पर और दूसरा जो है आप पूर्ती और सेबा के अधार पर जो है आप कारिय कर सकते हैं साथ हमने बताया था कि आपको आवस्यक दस्ताबेज कौन-कौन से रखने हैं तो आपने ये चीजों को जान लिया था कि आवस्यक दस्ताबेज उसमें आपको क्या-क्या रखना है तो आवस्यक दस्ताबेज के बाद हमने आपको SCST Hub की कहानी पलस उसमें होने वाले बेनिफीट का जो है क्या-क्या लाब है क्या-क्या लाब वो दे सकते हैं क्या-क्या लाब देंगे ये सारी चीजों पर बताया था उसमें आपको यह भी बताया गया था कि दलित इंडेस्ट्रीज एसोसियेशन के संगर्स जो है कि इस परकार रहे थे इसके बाद जो है आपको फलाफल लाब मिलने लगा है ठीक है अब हम जो है पब्लिक परकॉर्मेंट पॉलीसी में पाटीसिपेट कैसे करें ठीक है पिछले कलास में हमने थियोरिटीकल आपको बता दिया था लगवग कि आप जो है इस परकार से जो है मना प्रिपियार होना है अब है आपको की आपको जो है पाटीसिपेट करना है उस चीज़ों में ठीक है दलित इंडेस्ट्रीज एसोसियेशन के पास पब्लिक प्रोकुर्मेंट पॉलिसी के द्वारा अनुसुचित जाती और अनुसुचित जन जातियों से कीस परकार की जो है खरीद वो करेंगे जितने भी भारत में सेंट्रल पब्लिक सेक्टर यूनिट है यानि जो सारवजनिक छेत्र है वो सारवजनिक छेत्र जो है आप लोगों से क्या क्या आइटम्स खरीदेंगे वो सारे चीज़ों का जो है डाटा दलित इंडेस्ट्रीज एसोसियेशन के पास उपलब्द है आप इसे जो है 9473462273 नमबर पर वाटसप करकर के 358 आइटम है ठीक है तो उसका जो है एक साथ लिस्ट दी गई है उस 358 आइटम का जो है सूची आप मांग सकते हैं पेडियाप कॉपी जो है आपको मुप्त में उपलब्द करा दी जाएगी वह मुप्त में बांटने का चीजी भी है तो वहाँ चीज जो है हमको करना है ठीक है अब कई चीजे होता है कि अब हम लोग जो है पिछले कई कलास में आप देखे होंगे या यूट्यूब पर आप देखेंगे तो किसी न किसी जो है कलास में हम अकसर आप लोगों को बताते रहते हैं ठीक है तो हमरा बात हो रहा था अंकीत राज से तो अंकीत राज को हमने जो है भोजपूरी में बोला कि अंकीत पबलिक परकॉर्मेंट पॉलिसी जो है वह क्या है कि ओहारी के गुप कौंटा में तो उसने लगा कि सरीका कवदी तो हम उसको बताए कि देखो भोजपूरी में एक कहावत है कि बच्चा जो है घार आगन में अगर जो है टटी कर दिया तो उसकी मां क्या करती थी हमारे जमाने में पुराने जमाने में कुदाल से थोड़ा काट लिया और पीछे फेंग दिया ठीक है तो पबलिक परकॉर्मेंट पॉलीसी जो है आपको क्या है कि थोड़ी सी दिमाग हलां कि इसको सारबजनिक मंचों पर नहीं बोलने का चीज़ है लेकिन हम तो जो है दलिता दिवासियों के आर्थिक गुरू है पलस उनको सहरेक तरह के गूर सिखाना हमारी मजबूरी है हर एक चीज़ों को जो समाजिक या सारबजनिक प्लेटफॉर्म पर ऐसी बातें नहीं बूली जाती है हाँ वहाँ जो है गवर्मेंट की तरफ से जो है सेंसर सीफ है कि ऐसा नहीं बोलना है लेकिन यदि हम अपने लोगों को इस चीज़ों का बारे में नहीं बताएंगे तो यह जो है अपने समुदाई के साथ बैमानी होगा ठीक है और कोई जो है डायरेक्ट बात करने का जो है इसके अलावा यानि उतमी पाट साला के अलावे जो है या कोई प्लेटफॉर्म नहीं है जहां कि हम जो है बता सकते हैं तो इसमें हम हर एक गूर को बताने के लिए मजबूर हैं हलांके गौर्ब्मेंट सेक्टर के लोग भी आकर के चुपे चाप नाम बदल के बईड जाते हैं या फिर यूट्यूब पूरी तरह से मेरा जो है जो है जो अपलोड करते हैं उसको पूरा सूनने के बाद फिर वो हमको मेल करते हैं कि ऐसा बात तो जो है या चीज़ें जो है मना डोमेन में तो नहीं है तो फिर आपने ऐसी बात क्यों रख दी हम बोलते हैं कि डोमेन में जो बात नहीं है लेकिन करता तो सब कोई है तो जब वही चीज़ करता है और जब हम अपने लोगों को बताते हैं तो आप जो है हमको क्या करते हैं सेंसर सिफ जारी करते हैं। मजबूर नहीं किया जा सकता है यह हम जो है इस बातों को नहीं बताएंगे ठीक है पुराने जमाने में जो है एक कहानी जो है बच्चा के कलास में पढ़ाया जाता था कई भार इस प्लेट फॉर्म से हम लोगों ने जो है चर्चा किया है उस पर कि एक जो है टोपी वाला क्या करता था कि टोपी जो है ले करके गाउं गाउं गूम गूम करके वह टोपी बेचता था संजेजी आच्छे है हो कानी आच्छा हो एटो कि एक टोपी वाला था वह क्या करता था कि गाउं गाउं गूम गूम करके टोपी बेचता था तो एक बार एक गाउं में जो है जा रहा था और इसी तरह का गर्मी था तो वह बट बिरिक्ष के नीचे हरे गाउं के बाहर में एक बहुत बड़ा बर का पैण हुआ करता था तो उस पैण के नीचे जो है वह बैट गया और वहां जो है उसको नींद आ गई उसके जो है गठ खैनी का विवस्ता कीजिए पपू है पपू बनाते रहो परसाद जी के लिए बाई ताली वजा के स्वागत कीजिए परसाद जी भी आ गए ठीक है अभी जो वन टाइम थोड़ा सा खीच रहे थे चुकि इस क्रीप्ट लेकर के परसाद जी नहीं आये थे इस क्रीप्ट लाते हैं तब जो भाई फिर बाचन की जाती है अब परसाद जी अक्सर रिलेट कर देते हैं आने में बैठी बैठी परसाद जी थोड़ा सा जहलक दिखला दीजिए आपको देखने के लिए बेचाईन है वही ताली वजाईए वही परसाद जी के लिए पीलर कुछ कहना चाहते हैं तो कहिए तुम जो मिल गए हो तो यह लगता है कि जहां मिल गया चलिए ठीक है अब आमरा कलास ले दीजिए ठीक है तो टोपी वाले ने क्या किया कि वहां जो है गाउं के बर के पैड़ के नीचे वहां टोपी का गठर रख करके सो गए और उसके उपर जो है बंदरों का परिवार रहता था पचास साथ बंदर रहता था उसने क्या कि नीचे से जो है उनका तो समझ गया सभी लोग तो हम एक कहानी सुना रहते है आपको कि वहां जो है बंदर और टोपी वाला कि वहां जाकर करके वो टोपी वाला आदमी जो है गाउं के किनारे वहां जो बट ब्रिच था वहां जो है टोपी का गठर रख करके और सो गया उसी बट के ब्रिच के ओपर कई बंदर के परिवार रहते थे सब बंदर जो है नीचे उतरा और टोपी वाले गठर से सारा टोपी निकाल के पहान करके और डाली पर चड़ गया जब टोपी वाला का निंद खुला तो देख रहा है कि सारा बंदर जो है टोपी लेकर उपर चड़ा हुआ है इस संजय भाई नरे सहमराम इस अभी कहानी पढ़ा होगा याद है न हो संजय भ्याद कानिया आच्छा ही न इटो तो बंदर जो है सब इस टोपी लेकर करके चड़ गया वहाँ तब अब दिमाग में इस टोपी वाला सोचा कि अब इससे टोपी कैसे ले भाई तो उसने देखा कि वो खुद भी जो है टोपी वाला टोपी पाना हुआ था का ओ ऐसा बात है कि लगता है कि हम टोपी पाने है न इसलिए बंदर क्या क्या कि टोपी पाना हुआ है तो टोपी वाला ने अपना टोपी जो है नीचे फैंक दिया तो सब बंदर बाद जो है क्या क्या अपना टोपी खोल खोल करके नीचे फैंक दिया और टोपी को फिर गठर में बांध करकर के टोपी वाला चला गया तो टोपी वाले ने अपने बेटे को बताया ये घटना कि देखो अगर कभी टोपी का बिजनस करोगे और ऐसा ऐसा बात हो जाएगा तो तुम ऐसा करना टोपी वाले के बेटे ने टोपी वाले के पोते को बताया तो पोता ने भी सिखा संजोग से जो है संजाई जी के पोता ने जो है टोपी का बिजनस करने लगा और संजाई जी के साथ जो घटना हुआ था ये टोपी वाला घटना एक बार जो है इसके पोता के साथ भी घटना घट गया वो हो इस गर्मी में जो है टोपी लेके निकला और उसी बट बिरिख्ष के नीचे जाके सुत गया फिर जो है बंदरवा लोग टोपी लेकर के चड़ गया उपर तो अब संजै जी के पोता को याद आया को दादा ने तो बताया था कि अगर बंदर जो है टोपी लेकर उपर चल जाए तो तुम क्या करना कि अपना टोपी आप फेंक देना तो सब बंदरवा क्या करेगा कि टोपी आपको बीग देगा फेंक देगा नीचे तो पोता ने जो है संजाई जी के पोता ने टोपी अपना फैक दिया तो जब फैक दिया तो जब फैक दिया थैंक यू एक्चली ऑफिस जो है खुली हुई है तो लोग उदर काम कर रहा है देख रहा है ठीक है तो टोपी वाला ने जैसा ही जो है संजाई जी के पोता ने टोपी फैका लेकिन बंदर लोगों ने जो है टोपी फैक भे ने किया तो संजाई जी के पोता जो है बड़ा आसर चकीत हुए कि ददा जी ने तो बताया था कि भाई ऐसा ऐसा होगा लेकिन यहां तो ऐसा हो ही ने रहा है आखिर बात क्या है भाई तो बड़ी जो है कंफ्यूजन में हो गया कि अरे भाई हो क्या रहा है दादा ने तो बताया था कि हमने जैसा ही टोपी फेका तो सारे बंदर ने फेकना शुरू कर दिया तो एक वहाँ बंदर जो है हस रहा था तो संजय जी के पोता ने पुछा कि काहे हस काहे रहो काहे रहे मुर्खा, SCSD तो रखा बुजा रहा है कि मना खाली तोरे दादा ने इकानी सुनाया था तुमको कि हमरो दादा ने सिखाया था कि जब संजय जी के पोताबा टोपी फेकेगा तो तुम मत फेकना तो कहने का ताथ पर यह यह है कि आज पूरे देश में पवलिक प्राइबेट पाटनर्सीब या पवलिक पुरकॉर्मेंट पॉलीवसी इस देश में उद्योग पती, पुंजी पती और धनबान बनने का जो साधान है यानि अपने उद्योग के लिए पुंजी निर्मान करना अपने बानीजी के लिए पुंजी का निर्मान करना अब वो भी कि बिना बैंक की साहता से बिना संजय जी, जितंदर जी और नरे सहमरम की साहता से अगर पुंजी किसी भी लोगों को उत्पन करना है तो उसका एक मात्र उपाय है कि देखो तीनों में PPP लिखा हुआ है पाला ट्रीपल पी मतलब पबलीक पराइबेट पाटनर्सीप दूसरा PPP मतलब पबलीक प्रकॉर्मेंट पॉलीशीप अंडरिस्टेंड पाला ट्रीपल पी मतलब पबलीक पराइबेट पाटनर्सीप दूसरा जो है पबलीक पॉर्कॉर्मेंट पॉलीशीप यती इस चीजाओं में हमारा सिडूल का सिडूल ट्राइब के लोग जिस दिन से पाटिसीपेट करने लगेगा उसी दिन उसको उद्योग बानी जिब वैपार के लिए स्वचनाईने पड़ेगा और हुआ भारतिय समाज में उद्योग पती पुंजी पती और धनबान बन जाएगा तुम जो सोस्ते हो मन में कि नवक्री करने से हम धनबान बन जाएगा भरामीत है नवक्री करने से नहीं हो सकता है कई बार इस चीजों को हमने आप लोगों को बदा चुका हूँ बन पाओगे तुमको क्या करना है पबलीक प्राइबेट पाटनर्शीप कभी कभी काते हो नहीं ठिकदारी कर रहे है हाँ उठीक है वो है पबलीक प्राइबेट पाटनर्शीप वो ठीक कर रहे हो लेकिन यह जो कर रहे हो कि हमने तागिरी करके बन जाएंगे एकदम ब्रहमीत है नए होगा ठीक है तो यह तीनों जो है बना पब्लिक प्राइबेट पाटनर्सिप या पब्लिक पॉर्कॉर्मेंट पॉलीसी तो इन दोनों चीज़ों में जब तक तुम जो है पाटिसिपेट नहीं करोगे मतलब भागिदार नहीं बनोगे तब तक तुमको पॉन्जी का प्राप्ति नहीं होगा अब यदि तुम छोटे अस्तर से भी शुरुवात कर दोगे तो तुमको पॉन्जी आना शुरू हो जाएगा और यदि पॉन्जी आना शुरू हो गिया तब तुमको उद्योग पति पॉन्जी पति और धन्वान बनने से कोई रोकिया नहीं सकता है अटोमेटिकली हो जाएगा और अभी तक 91 के बाद देश में जो है करोड़पती और अरबपती का अमबार लग गया सिडूल का सिडूल ट्राइब को छोड़ दे काई केकरा पास मातर दोईये को कामे था या तो सरकारी नवकरवा बनना है या राजनितिक दललवा बनना है इसलिए इसमें जो है करोड़पती अरबपती का अभावरा एकाग दोठो हम लोग के तरह जो है एक्सिडेंटल बन गया परन्तु मौश्टली लोग जो है उन नवकरवा और दललवा बनने के फिर्या मेरा लेकिन अगर एक औरबबा के पहले तुम देखाउगे तो कड़ूरपती अरब पतियों की एकदम गिना चुना नाम रहता था आदमी बोल वो करता था के रे तो टाटा बिड़ला के खंदान का था है कारे उस समय गिना चुना नाम हुआ करता था टाटा, बिडला, गौद्रेज, डल्मिया, एक आग दो को और मतलब गीन चून करकर के चार पाँच दस आत्मी का नाम लिया जाता था, ठीक है, अब बोलोगे कि अभी भी तो दुए गो बोला जाता है अडानी, अमबानी, नहीं, ऐसा बात नहीं है, एक्चुली उनको जो है, पॉल्टिकल एज जादा मिलता है, इसलिए उस दोनों का नाम लिया जाता है, लेकिन करोर पती अरब पतियों का जो है, 91 के बाद अमबार लग गया, खली SCST में छोड़ के, क्योंकि SCST में होड क्या च आप जो है, नहीं, नहीं, लॉंडा जो है, यह सीखने लगा कि नहीं, उस अफिरा में हमने रहेंगे, बहुत लॉंडा ऐसा है, आजे एक बच्चा हमको मिला, तो उन बच्चा ने कहा कि सर, हमने डिजिटल मार्केटिंग करके, मतलब जो है, डेड़ करोर रुपिया जो है इस बार इस एलेक्शन में हमने कमाया, ताली बजाओ, ताली बजाओ, तुम लोग मुई बिचकाओ, बाकि जो डियाईये के चला चटिया है, जो डियाईये को बड़ यहां से जानता है, डियाईये को छुप छुप के देखता है, उस अब काफी आगे बढ़ रहा है, तो तीन को कड़ोर पती नया नया हो गया, वो लोगों का शुरुआती है, दू-तिन लाग-पाँच लाग से शुरुआत किया था, तो डिश्टल मार्केटिंग करके वो निकला, एक और हमारा इस युनिवर्सिटी का, डियाईये युनिवर्सिटी का, एक लंडा ने हमको टारगेट दिया था कि सर, हम जो है 2024 के जो है लोग सभाई एलक्षन में कम से कम 10 कड़ोर रुप्या कमाएंगे, परसु उसको पूछे फोन करके कि कितना कमाया रहे, तो वो ला सर कहां कमा पाए तो उसको 500 अगाली दिये जम के, कि बटिया चो तुम जो है गुरु का टाइप का रहा, अंकितवा टाइप का रहा, जो कहता है कि नेने गुरु जी से पूछा, जो रूरु ते ने एतनी हमाही अपने से अजमाले, तो उसको तनी गड़बडा जा रहा है, जो बड़ियां से जो है कर रहा है, तो कहने का तात्परिया है कि 91 के बाद, अंबार मज़ी कűंटीनिडीजनी जो है, पंशल साल तक वह ही रहेगा, आइसा बात में, कल वो जो है 202 नमबर चल जाएगा, पत्ती नहीं चलेगा, क्योंकि वो सभी लोग जो है, अँद्योक बानिज बिपार के प्रती प्रिरीत होआ, और अँद्योक बानिज बिपार के प्रती प्रिरीत होने के बाद अब उसके पास आया कि भाई अब पुन्जी कहों से लाया जाए तो उसके गारजन ने उसको समझाया कि रे बिटा तुम जो है दोगो पी क्यू है कहा पापा दोगो पी क्यू कौंची होता है कहा पी पी उसको कहता है पी क्यू तो बोला दोगो जो है पी क्यू है याद रखना पी फोर पी क्यू आपी फोर पुन्जी तो कहा कि आप पीफ और पैसा याद रहेगा PQ पुंजी पैसा नौट कर लो करना है PQ पुंजी पैसा नौट करो मुँ आमरा मत देखो एतना सुन्दर उंदर आमना है मुँ देख रहा है मेरा PQ पुंजी पैसा अरे आने तो काउना है तो PQ पुंजी पैसा आप जाइए अपना काम पर लगिये तो जाइए PQ पुंजी और पैसा तो वह नया नया जो लोंडा सब निकला वह अपने गार्जन से पूछा कि पापा हम हो करोर पती बनना चाते हैं हम भी अरब पती बनना चाते हैं कैसे होगा कहा कि दूगो PQ है कहा क्या क्या है कहा पाला है पबलीक प्राइबेट पाटनर्शिप सिस्टम उसमें पाटिसिपेट करू कहा दूसरा कहा पबलीक प्रकॉर्मेंट पॉलीसी उसमें जो है तुम पाटिसिपेट करो कहा कि पुण्जी हो जाएगा का एकदम 100% तुमको पुण्जी मिलेगा अट्टान अट्टान पुण्जी मिलेगा तुमको तो वो सभी लोग जो है ए कोला हल मत करो अराम से देरे देरे जो जो कम कर रहा है करो ठीक है तो उन लोगों ने जो है पबलीक प्राइबेट पाटनर्शिप सिस्टम में पाटिसिपेट किया पबलीक पॉर्कॉर्मेंट पॉलीसी में पाटिसिपेट किया और SCST उचक उचक के देखता था क्या देख रहा है कि कल तक वो अंकितवा के साथ जो है खईनी खा रहा था नती जा रहा था जड़ा फिरने के लिए घुमने के लिए साथे साथे आज अचानक जी तिवारी जी का लेकवा जो है इसको डाफा भिया लेके एकरे बगल से गुमर रहा है है तरीका सर्मा जी का लेख संती से काम किजिए न देरे देरे ठीक है तो अचानके कल अंकितवा के साथ दिन दिन भर बाइट के खाईनी खा रहा था आज कॉंग्रेस बिजेपी का गप कर रहा था अचानक सप्ता दिन के बाद देख रहा है उलंडा जो है इसको डाफा लेकर के इसके बगल से गुजर रहा है सर्मा जी के लईगवा जो है ओडी पर चल रहा है आंकितवा जो है भोटा खेत में कववा भगा रहा है यह कैसे यह इसे कि मिस्रा जी ने, सर्मा जी ने, तिवारी जी ने, बर्मा जी ने, सिंग जी ने अपने बच्चा को कहा कि रे बटा उद्योग पती, पुंजी पती और धनबान बनना है तो रहा तब ने SCST पर तुम जो है सासन करेगा, कौन जी से सासन करेगा, पैसवे से ना कहों पापा पैसवे से करेंगे तब पैसवा आएगा कहां से तो पैसा आएगा तुमको उद्योग बानी जी बैपार करेगा तो पपा हमरा पास तो कुछ है ये नहीं है तो उद्योग बानी जी बैपार कही से करेंगे, का गदाहा करेंगा कुछ जोने करना है तो क्या करना है क्या करना है तो पेन काड़ लो, आधार काड़ लो बैंक पास बूग लो आधार लिंक मोबाईल लो और उससे जो है गो उत्याम रजिस्टेशन करवा लो का हौँ पपा ठीके को वह रहें करवा लिये करवा लिया हौँ करवा लिये पपा चलो अब उस कहे गो stair गूस्टी जब बन गया चलो घूजी जब बन गया चलो Anfang 3 जो है इसे दाट затंट मुंसरividadeis यह री जलो डिजटजब लूजब है को कहत डाट ise गा ढी से प्लेट से पापां क है आफ च्यस्टम धेस राली-'d का चलो बता देते हैं और बताया तो उसको 50 लाख रुपिया तक का जो है डोकुमेंट कॉस्ट फिरी बताये हैं पिछले कलास में हम लोगों के लिए 1.5 करोर तक का उसके लिए 50 लाख तक का लेकिन अंकितवा जो है वो भुटा खेत में कववा भगाते रह गया अब वो जो है इसकोडा और ओडी से गुमें लगया का है कि एकर बाप बोला रे बेटा पढ़ाए लिखाए हैं नवकरबा बनो न सरकारी नवकरबा ए बेटा राजनीतिक दललवा बनो अब गर बाप क्या बला रे SCST पर तुरा सासन न करना है रे तो SCST पर सासन करना रहेगा तो पईसवा रहेगा तब न तो उसने कलास थिरी का जो है डिजिटल सिगनेचर भी बना लिया और उसको जो है ए रे के वो गारे निगारे बैठा लईजी कपड़ा नहीं है तोरा या तोरा ही ज़्यादा गर्मी लग रहा है करेगा नाटक कपड़ा पिनो अने दभागो बकलोल कहीं का उनना बताते हो का मैं SCST है और SCST में जो है बैठे हुआ है बक्चोनार कहीं का अने यतना भी सेंस नहीं है कि तुम जो है लाइब बैठे हो अकपड़ा खोल के बैठे हो मैंने बताते हो है न जी कि एन के परकारन हम सेडुल का सेडुल र treaty है हमको माइनर नहीं है नहीं बैठने का ढग है नहीं प्रस्तूत होने का डंग है कुछ हो नहीं डंग है अच्छी बात है अपने आपको सिडूल का सिडूल ट्राइब कहते हो कहो हरीजान है सबसे सूटेबूल वर्ड है हाँ हरीजान है सूद्रा और SCST के बीच का जो है पोर्षन है हरीजान अगर माइनर लेस हो पूरी तरह से तो अपने आपको कहते हमारी जन सूब बातों का एक के बात्तुरा से नहीं पूछने जाएगा कि तुमको ग्यान क्यों नहीं है तुमको धन क्यों नहीं है तुमको एजूकेशन क्यों नहीं है यह कोई नहीं पूछेगा बस एक वाट जैसे अनेक सब्दों का एक सब्द होता था ना चार राहों के समाहार को चवराह करते हैं होता था ने हिंदी में जी कि सौ सब्दों का एक सब्द है अनेक सब्दों का एक सब्द हाँ तो यदि तुमको दिमाग में लगता है कि बुद्धी हीनम, धानाम हीनम, ज्ञानाम हीनम, हर तरह का हीन है, तो आपने आपको कादो किसर हम हरी जान है, तो रासे कोई प्रस्ण करने नहीं जा रहा है, सुद्र और S.C.S.T. के बीच में हरी जान है, सट पान ये, गंजी पानने से कम नहीं चलेगा, आने तो हम हटा रहे हैं आपको, हटा ही देंगे, दू मिनट का समय है, सट पान ये, अब माइनर में रहे है, अगर कि मनई स्कूल में और परिवार में सिख्छा दिख्छा नहीं हुई है, तो यहाँ हम अच्छे से सिख्छा दिख्छा देंगे, ठीक है, तो आप उसको जो है, मिस्रा जी, तिवारी जी, सर्मा जी ने कहा कि बेटा, तुमको जो है, क्या करना है, पैन काट, अधार काट, बैंक पास्बूक, और अधार लिंक मुवाइल नमबर से उद्यम रजिस्टेशन करा लेना है, उद्यम रजि हलका हलका देरे देरे बात करिये, देरे देरे करिये, ठीक है, तो अब वहाँ क्लास थिरी जो है, डिजिटल सिगनेचर कराने के बाद, अब आप पब्लीक परकॉर्मेंट पॉलीसी में भाग लेना है, और पब्लीक प्राइबेट पाटनर्शिप सिस्टेम में भाग लेना तो अब यह चीज़ें के जो है करना है हमको तब कैसे होगा तो भेरी सिंपल पचास लाख रुपिये तक के लिए जिसके पास उद्यम रजिस्टेशन है उसको डॉक्मेंट कॉस्ट नहीं लगेगा उसमें टेंडर कॉस्ट भी नहीं लगेगा और उसने जो है टेंडर को भरा टेंडर को भरा उसको जो है लोईस्ट वन मिला और उसने जो है कारिय करने के लिए वर्क आउडर मिलता है दो तरह का टेंडर बताए है एक लिखो कारिय के अधार पर वर्क आउडर नौट करो यूट्यूब पर विडियो मौजूद रहेगा बार-बार सुन लेना और टेंडर के लिए हम अलग से क्लास देंगे आया तुम लोग चाहोगे तो यहां आकर के पटना आकर के फिजिकली क्लास ले सकते हो तीन दिन का कारिकरम रहेगा ठीक है 500 जो है उसका रजिस्टेशन चार्ज है जो बच्चे अगर टेंडर में पाटिसिपेट करना चाहता है पब्लिक परकॉर्मेंट पॉलिसी में या पब्लिक प्राइबेट पाटनर्सिप सिस्टम में तो तीन दिन का जो है यहाँ ट्रेंडिंग कारिकरम होता है अपना हेट क्वैटर पटना में आप लोग कभी भी जो है उसका नमांकर करा करकर के पाटिसिपेट कर सकते हैं किसी भी तरह का दिकत नहीं है एक्सपर्ट आपको जो है टेंडर भरने के लिए रेट कोट करने के लिए यह सारे चीज़ों का जो है आपको ट्रेंडिंग दे देगा आपको कम्प्योटर पर कैसे उसको करेंगे यह सारे चीज़ों का ओनली 500 उसका चार्जेज है ठीक है तो मिसरा जी, सर्मा जी, तिवारी जी, बर्मा जी ने जो है अपने पुत्रों को टेंडर में पाटिसिपेट करने के लिए बताया और उसने टेंडर में पाटिसिपेट किया 358 आइटम खरिदने के लिए भारत के जितने भी सेंट्रल पी एस यूज है वह बचनबद है वह बचनबद है उसको खरिदना ही होगा पनी में दिये तो यह तो हुआ टोपी तक की कहानी अब इसके टोपी के वहितर की क्या कहानी है वह समझो हाँ तोपी के भीतर की यहां तक कहानी समझ में आ गिया हाँ तोटाओ कानी समझ में आ गिया होगा ठीक है कि मिस्रा जी, सर्मा जी, तिवारी जी, बर्मा जी, सिन्ना जी, गुपता जी, अगरबाल, बर्नवाल, तिर्कीबाल, जैसवाल, खेतान यह सब का बालबुद्रू ने आईसा ही किया और महालाल, अंकीत दुसाद, संजय चमार, बिनोद मूची इसा बैट के उचक उचक के देख रहा था कि चपरासी के कन्ना बाहली निकलल है नियोजन सिच्छक के बाहली कहा निकलल है यह सब उचक उचक के इसर देख रहा था है ना, तो उसने पाटिसिपेट किया टेंडर मिला, टेंडर में सप्लाई किया अब मन लेते हैं एंटी पीसी का जो है एक साल का खरीद है दस आरब तो दस आरब उसका खरीद है तो आप पचीस परसेंट जो है उसको उद्यम रजिस्टेशन बला से खरीदना है यानि MSMी बला से करीदना है मजबूरी है उसको जबरदस्ती करीदना ही पड़ेगा तो उस हिसाब से कितना हुआ जी अड़ाय अरब अब अड़ाय अरब में देख रहा है कि अरभ खरिदना है किसे जिसके जिसके पास उद्यम रजी स्टेशन है उसी लोगों से हमको खरिदना है उद्यम रजी स्टेशन किसके पास है सिन्हा जी, बर्मा जी, तिवारी जी, मिस्रा जी, गुपता जी, अगरवाल जी, बर्नवाल जी, तकडीवाल जी, जैसोवाल जी, खेतान जी इस सब के पास है संजय मोची के पास, बिनोद मोची के पास, मही लाल के पास, अंकीत राज के पास क्या है इसके पास MA MPHD इस सबका certificate है वो क्या देख रहा है कि अरहाई अरब का जो है tender salam को लेना है यह लोग क्या देख रहा है कि चपरासी का बाहली कब निकल रहा है गुरूप D का वेकेंसी कब निकल रहा है यह देख रहा है तो भेकेंसी नहीं निकला अटेंडर हर एक मैंना परती एक दीन निकलता है पर डे निकलता है तो उन्होंने अड़ाई अरब का सप्लाई किया और अड़ाई अरब कमाया अंकितवा महेलाल संजय अभिनोद इडिगरी लेके गुमते रहा तो पता चला दस दिन के बाद हूँ जो आई इसको डा से घुम रहा है ओडी से घुम रहा है आई ये भोटा खेत में जो है वहां कवा बगार आई टीन बजा गे ताली बजा आई यूट्यूब फेस्बुक पर सब काना जितंदर पास वन फर आउट है बहुत खचडा उल्टा सिधा जो है लिखना हम रहा क्या मस्तिवला बात है ने जी कानी खैनी के लाओ रहे क्या अंकीत अंकीत बाबु समझ रहा है जी बिनोच जी समझ रहा है बिनोच जी को आड़ाय अजार अभी छो मैना में नहीं हो आई टी आई ये को देने के लिए बहुत गरीब आदमी है वेचरा और जो है बट साब इतरी का पूजा का जो है पूरा फोटो डाले था उसमें जो है पतनी इसका जो है गाना गुडिया पान के और अड़ाय हजार डि आईय को देने का पैसा नहीं है ठीक है न बाकी सब छौ मैना में जतना परवाश्बहो गया खली अड़ाय हजार नहीं दिया रहा हमारे यहां भी सिर्णा हाई है का थी ठीक है तो जैसे जैसे ताल बजाय उगे जैसे जैसे नाचाऊ वह इसने वह इसने हम ताल बजा बेंगे तुम्हारी भी जो है मस्ती हमारी भी मस्ती जब फाइल आता है पुछते हैं क्या हुआ इसका कता सर अड़ाय हजार रुपिया डियू जए कतर बुडबा कड़ाय हजार पैसा दे दोका नहीं नहीं इस अब आलसी आत्मी है इसको प्रेरीत करना इंस्पाइर करना है तो यहां तक की कहानी लगभग आप लोग समझ गये अब टोपी की कहानी क्या था जो मैंने शुरुआती दौर में आप लोगों को कहा अंकित बाबु आब आ जा रहा है यहां तिला के बताईए अंकित जी आ अब आज आ रहा है ना अब माहे लाल जी जराही सब को समझिये बढ़ियां से समझिये खैर माहे लाल को तो कभी आवाजे नहीं जाता है मालू है हमको कभी आवाज आप जब तक यहां जब जितने दिन तक बैठे है ना सब दिन आपका एक्के सिकाइट सर आवाज नहीं आ जी, मैडमा उगलेक बैठो मानीलो जायतो है, न उख्री उख्री करें जोत कनियनी जेचे उद्योग बानी जे बैपार करते, दुनु आदमे मिली काम करो, अब की करब हो है, पक्या न उख्री होगलो जोतरो, अब बिना रिटाइरीर पहला तो छोड़े बला छोने, तक कनिय अरे भाभाव होता है या भावजी होता है, दुनु मसा एक बाद, अगर एक अतर रोप पहला तो जनमती तीच खाऊं, तब तो रोकनिया भावजी, अएक अतर रोबाद ओगले, तब तो रोकनिया ओगलों भावजी, लेकिन दोनों कंडिशन मा सुनाबो, कि चेर्मेन दिया ये जो है कर रहे हैं कि उद्योग मनी जे बेपार करें, ठीक है, तो अंकित बाभु बड़ी हां से समझे हैं यहां तक, अब टोपी की कहानी क्या हुआ, तो मिस्रा जी, तिवारी जी, सर्मा जी, बर्मा जी, सिन्ना जी, लाला जी, गुपता जी, तिक्डी बाल, टिक्री बाल, कौन-कौन बाल होता है, सब बाल का जो है, अजादी के पहिले से, मरवाडी बनियां के लिए जो है, जम्बर्स आप कॉमर्स, और बीच में जो है, एक्टिव, फॉर्वर्ड और बैकवर्ड जो हैं, उनके लिए इंडस्ट्री जे सोसिये सन है, ठीक है तो वह जो है, इंडस्ट्री जे सोसिये सन और चेम्बर्स आप कॉमर्स के ताकत को जानता है, तो वह जो है, अपने संगठन से जूड करकर के राता है, संगठन से लाब लेता है, और संगठन को लाब देता है, सिडूल का सिडूल ट्राइब के लिए भी इंडस्ट्री जे सोसिये सन है, दलित इंडस्ट्री जे सोसिये सन, ताली बजाईए इसके लिए, सिडूल का सिडूल ट्राइब के लिए भी इंडस्ट्री जे सोसिये सन है, दलित इंडस्ट्री जे सोसिये सन, 2016 से सिडूल का सिडूल ट्राइट ने दलित इंडस्ट्रीज एसोसियेशन को जाना ही नहीं समझा ही नहीं और नहीं इससे जो है इसको सहयोग करता है और नहीं इससे सहयोग लेता है जो ले रहा है वो आगे बढ़ रहा है तो उन लोगों ने अपने अपने इंडस्ट्री एसोसियेशन और चेम्बर्स ऑफ कॉमर्स में गया और मांग किया कि यह बताईए कि पब्लिक प्रकॉर्मेंट पॉलीसी में कौन-कौन से आइटम का सप्लाय होता है और कौन-कौन आइटम जो है सेंट्रल पियस यूज को पचीज परसेंट खरीदने की बाध्यता है उन लिष्ट बताईए तो उसके जो है ऑफिस बियरर ने तूरत फटा फट दे दिया उसको यह टोपी की कहानी बता रहे है समझ रहे हो रहा हूं जी अब उसमें से उसने फोर एक जमपल उसको जो है बाउल बेरिंग है उस लिष्ट में कि मान लेते हैं कि अजीत सिना को जो है सप्लाई करना है तो अजीत सिना ने 358 लिष्ट में देखा कि इसमें तो बाउल बेरिंग भी है बाउल बेरिंग भी है हमरे घर के बगलबे में एक आदमी बाउल बेरिंग बनाता है समझा जी तो मान लेते हैं कि अजीत सिना नामक कोई व्यक्ति है और हुआ जो है पबलिक प्रकॉर्मेंट पॉलिसी या पबलिक प्राइबेट पाटनर सिस्टम में जो है पाटिसिपेट करना चाहता है उसके माबाप ने उसको बताया कि बेटा उद्योग बानी जे वेपार के माध्यम से तुम जो है उद्योग पती पुंजी पती और धनवान बने के लिए तुमको उद्योग बानी जे वेपार करना होगा और उध्योग बानिज बेपार करने के लिए पुझी की आवस्चता हो अब फिरी भौकट में पुझी के लिए तुमको पबलिक प्राइबेट पाटनर्सिव सिस्टम में आना होगा पबलिक परकॉर्मेंट पॉलिसी में आना होगा और उसके लिए तुमको यह यह काम करना होगा है जो हम तुमको बटा रहे हैं टोपी की कहानी दलित इंडस्ट्री जे सोचियेशन का एक सबसे मस्त खुवी है कि गंभीर से गंभीर अर्थ सास्त्र के टोपी को कहानी और गव सबके मात्यम से समझा देता है ठीक है तो अब अजीत सिना जो है अपने चेंबर्स आप कॉमर्स या इंडस्ट्री जे सोचियेशन में गया और वहां से उन्होंने लिष्ट मांगा कि जितने भी सेंट्रल पियस यूज है वह जो पचीस परसंट खरीद करता है और क्या क्या खरीद करता है वह आइटम लिष्ट जो 355 है वह हमको दीजिए उसको तुरत लिष्ट प्रोभाइट किया उन लिष्ट में उसने देखा कि अरे पिछले साल जो है पूल इंडिया लिमिटेड ने बॉल बेरिंग जो है सावा कडोर का खरीदारी किया है ठीक है तो हमरे घरबा के बगल में एको जो है बैकबडबा है लोहार उन बॉल बेरिंग बनाता अब देखो क्या करता है तमसा अजीत सिन्हा ने जाता है उसे लोहार के पास कहता है कि अच्छा च्छा इप बॉल बेरिंग बनाते हैं तो बिकता कहां है तो क्या करोगे बहुआ देख रहे हो 10-12 लाख में मसीन खरदे हैं सब बापूत मील के बॉल बेरिंग बनाते हैं बिकरी बड़ी कम होता है वो जतना काड़ी के वो रिपेरिंग सेंटर है वही सब में जा जाके बेचते हैं तो कैसे करके बेचते हैं चचा तो डेड़ सो रुपया पाइकेट बिकता है बाबू अचा डेड़ सो रुपया पाइकेट बेचते हैं चचा अचा चचा हम एक सो पाइकेट खरदेंगे बॉल बेरिंग को तो कितना हम दीजेगा चचा तो का करवा हूँ भुवा डेड़ सो रुपिया तो पैकेट बाब इकी थे अगर तुम सो पैकेट खरदोगे हम एक सोट कामे दे देंगे कल्कुलेशन करते रहा ना पचास्ट का तुमको यहाँ बेनिफेट हो गया अब आजीत सिन्हा ने उद्यम रजिस्टेशन किया है सिन्हा इंटरप्राइजेज के नाम से अब फस्कलास जाकर के एक पन्नी का जो है बना प्रुथिन का पैकेट बन बाया उस पर अपना लोगो जो है चिपका के और निच्चे लिखा सिन्हा एंट ब्रदर्स मैनूफेक्चरर और उसका बॉल बेरिंग जो है खरीदा अधर में ला करके अपने पैकेट में उसको पैकेजिंग कर लिया आजा के कोल इंडिया को बोला कि भाई पिछले साल तो तुमने सबाकडोर का बॉल बेरिंग खरदा आए इस बार कितना का खरीदारी करना है तो का टेंडर निकला हुआ है कितना का अड़ाई करोर का अच्छा तो अड़ाई करोर का निकाले हैं तो 62,50,000 का तो आपको हम लोग से खरीदना है तो हम रेट कोट करते हैं हम रहा से लीजिए यह रहा उद्याम रजिस्टेशन तनने टेंडर के माद्याम हम टेंडर भर रहे हैं और उसने टेंडर भरा यहां तो उसको 108 का पाइकेट मिल रहा है उसने देता है रेट 102 रूपिया ठीक है सरी वहां वह करता है कि वहां देता है 152 रूपिया तो यह जो अब यहां कैसे बेच रहा था 1500 रूपिया तो कोई भी डाइरेक्ट अगर करेगा तो वहां जो है उसका ज़्यादा करेगा अब देखो इसमें एक और बिनिफीट है कि अगर तुमारे पास उद्यम रजिस्टेशन है तो अगर वहां कोई जो है 152 रूपिया दे रहा है और 15 परसंट एक्स्ट्रा भी तुम रहा हो गया तो यो टंडर तो रही मिलेगा काया कि तुम्रे पास वो है अब यह कितना का दे रहा है जहां अन्य लोग 152 का दे रहा है यह 112 रूपिया भी डालेगा तो यो इसको मिलेगा और वहां से ले करके 62,50,000 रूपिया जो आई अपना गपच लिया तो काहे ने ओडी लेके घुमेगा और काहे ने इसको डालेके घुमेगा आज तुम्रे एमफिल के डिग्री ले करके देखो कि नियोजित सिक्षक का कहा वेकंसी निकल रहा है ताली बज़ो तुम जो है एमफिल के पिएच डी के इंजिनियरिंग के इसको का डिगरिया ले ले करके देखो नियोजित सिक्षक के करना बहाली निकल रहा है फोर्थ ग्रेट के करना बहाली निकल रहा है गुरूप डी के कहा कहा बहाली निकल रहा है उसको देखो, तोरो इंडस्ट्री एसोसियेशन में वो लीष्ट है, जहां तुम रहते हो, उसके इर्दगिर्द में धेरी मैनूफेक्चरा रहा है, और वो जो मैनूफेक्चरिंग करता है वो लीष्ट में मौजूद है, और तुम भी वहाँ से खरीद के वहाँ बेच सकते हो, अब इस वीडियो को यदि जो है कोई गौब्मेंट वला कहें, देखेगा, उत्तूरा थमरा फौन करेगा, पास्वन साइब, हाँ बोलिये, तो फालनावला वीडियो में आप तो रेगुलेशन के बियाउंड बोल रहे हैं, अचा तो हम क्या रेगुलेशन के बियाउंड बोलें, काभायत पब्लीक परकॉर्मेंट पॉलीसी जो है, वो तो मैनूफेक्चरर के लिए है, वो तो मैनूफेक्चरर के लिए तो आप तो कह रहे हैं कि अंकीत, उत्तोरे बगल में जो बना रहा है, वहाँ से लोग लेबलिंग करके बेच दो, तो हम तो क्या बोल रहे हैं, रेगुलेशन के बियाउंड बोल रहे हैं, अब अंकीत बाको बोला बेगा, सिन्हा जी, कहेगा हूँ, का देखो पबलीक, पॉर्कॉर्मेंट, पॉलीसी खोलो गुगल पे, देखो इसमें क्या लिखा है, इसमें क्या लिखा है कि जो मैनूफेक्चरिंग करेगा, वही सप्लाई करेगा, वही सप्लाई करेगा, अब देखो जितंदर पास्वन कोची बोल रहे हैं यूट्यूब में, वो बोल रहा है कि अंकित तुम मैनुफेक्चरार से खर दो, आजा के सप्लाई कर दो, अंकित बाब बोलेगा कि नहीं ठीके कर रहे हैं से नाजाएब, इस समाज को जो है न जितंदर पासवां दिख बर्मित कर रहा है, बताए कितना बढ़ियां था हम ठहरना है, यहाँ ठहरना है, और ठहर के, दलित इंडस्ट्री एसोसियेशन के ओन लाइन में समान्य मेंबर का रजिस्टेशन करो और हमरा समान्य मेंबर बनो, अकोल इंडिया के जियाम, चपरासी की रानी नहीं, जियाम, दरवाजा पर धक्का मारो और घोसो, और कहो कि पिछले साल तुमने जिस से खरितारी किया है उसकी लिस्ट दो, तुमने सवाकडूर का खरितारी किया है न, हाँ, उसका लिस्ट दो कही कि हम जो है मेंबर आप आई है, यह रहा मेरा कार्ड, तुम लिस्ट दो, सवाकडूर का खरिते हो तुम, तो उसमें देखोगे सिन्नाजी, बर्माजी, तेखडीवाल, खेतान, फलना, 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 और कहो कि उसको पकड़ो काउलर, जीयम के, कि तुमने यूनीट उसका चेक किया है, कुका मैंन फैक्चरर को देना है, तो तुमने सप्लाइर को कैसे दे दिया, कैसे दे दिया, और जब हम सप्लाइ करने के लिए आ रहे हैं, तब हमको रेगुलेशन बता रहा है, मना तुम कतल कर दो, तो चर्चा नहीं होगी, और हम पाद दे, तो को हराम मच गया, हम पाद दे, तो को हराम हो गया, तुम कतल करो तो चर्चा नहीं होगी, लो सबाकरोर कर लो लीस्ट वह भी वह ही टो कमा करता है जो बात हम तुमको बता रहे ताली वे जाओ हम तो लखी हैं कि हम ना फेस्बूक चलाते हैं ना इंस्टाग्राम चलाते हैं जो हेंडलीं करता है वो मेरा इस्टाप लोग टेक्निकल टीम करता है और जब वह मेरे पास लाता है जब YouTube पर देखते हैं कि comment, Facebook पर comment, Instagram पर comment और वह contact number भी देता है जब मेरा staff उसको phone करके पूछता है, तो कहता है कि हम IOCL के AGM है और हम भी SCST है और जो जितंदर सर बोल रहा है वो जूट बोल रहा है तब आश्चर जो होता है कि साले इन सरकारी नवकरवा बनके ये आरक्षन के बदोलत से बनके ये ब्यहुता जो है इस समाज का बेड़ा गरत किया है मनद तुम ही बढ़का जो है सहरी स्चंदर और युदिश्टीर का नाती है रे नवकर तुम्हारी हस्ती अवकाद क्या है बे तुम जिस डिपार्टमेंट में काम करते हो तुम उहां हरीजन के अलावा कुछ हो है रे जो तुम जो है डिये को उपदेश देने के लिए चलाता है तुम्हारी अवकाद तुम से बेतर कौन जानता है तुम जिस डिपार्टमेंट हो जहां जिस टेबूल पर बैठते हो अपनी अवकाद तो तुम जानते हो न जी कि तुमारी अवकाद क्या है तुमको हरीजन के अलाबा कुछ हो बोलता है SCST ने हरीजन सिदे बोलता है या बोलता है कोटा वला है तुम्हारी अवकात क्या है बे तुम सवाकडूर का डील करने तुरा अकल है बेहुदा तुम बेतन को ध्यान में रखो कि एक तरीकों बेतन मिलेगा तो अवरत के साया साडिया होकर डोरी कईसे खर देंगे एकरापे रखो ध्यान तुमरा तुम करोर पती, अरब पती या पुंजी पती तोरे बस की बात नहीं है तोरे बस की बात नहीं है फोन करता है कौन है आप फलना डिपार्ट्मेंट के हम जोईन सेक्रेटरी है अरे साला आद दिमाग दूप इसा के नहीं है तुरा पूरा भारत एक आउनवा से लेके तिल टूडे असंख्य कडूर पती और अरब पती बना ड्यू टू पब्लिक प्रकॉर्मेंट पॉलिसी ड्यू टू पब्लिक प्राइबेट पाटनर्शिप तब अब बताओ को कि अगर एक हजार अरब पती बना एक लाग कडूर पती बना तो बताओ कितना फैक्टरी दिखना चाहिए तो आपने घर के अगल बगल में देखो तो तो आखिर फिर अत्मा बन कैसे गया बहुत दार अरक्षा नमावला कहीं के कोटा फोटा हैं असला हमरा बतियाने लगता है यह आप जुट बोल रहा है तुमको अवकात है तुम कोल फिल में नुगरी करता है तुम एंटी पीसी में नुगरी करता है तुम सेंट्रल गॉब्मेंट के डिपार्टमेंट में काम करता है तुम्हारी अवकाथ है तुम अपने सुप्रीमों से पूछने के लिए कि इतना का खरितारी हुआ तुम्हों मैनुफेक्चरा रहाई की नहीं है अवकाथ है तुमको जूता मार के तुरा निकाल देगा दड़के Plan Policy बनाने के हस्ती अवकाथ है तुमको अरक्षनमा वाला, कोटा वाला, तुम्हारी ये हस्ती आउकाद तो है नहीं, वो सभी पब्लिक प्राइबेट पाटनर्सेप सिस्टम से, पब्लिक प्रकॉर्मेंट पॉलीसी से पुंजी बनाये, अपना उध्योग खड़ा किये, अपना पानी जी किया, अपना व्यपार किय वो सरकार को चंदा देता है, वो सरकार से अपना पॉलीसी बनवाता है, तुम डिगरी लेके, आरक्षन में देखो, कहां तुम हो सकता है फीट, मे करलो, अन्योजीत सिक्षक बनके नेटा पोछो, तुम्हारा वो अवकाद है, इंजिनियरिंग करलो, अम्बिये करलो, गु तुम्हारी वो हस्ती है, जी स्टेबूल पर पैठाओगे, वहां हरी जन रहोगे, कही कारेक्षन बलाए तुम, तुम्हारी वो है, और उद्योग बानिज्य बेपार के प्लान पॉलीसी, उसका रूल रिगुलेशन, इस सब पर चर्चा तुम्हारे बस की बात नही है, एक तारिक को बेतन पाओ, साया साड़ी बुलाओच खर दो, खुद नवकर बना है, बच्चा को नवकर बनाने के लिए प्रेरीद करो, बढ़ाओ, ये सब तुम्हारा दंदा है, पटांग सब मैसेज करता है, हम तो जानते हैं, इसलिए हम हैंडलिंग ही नहीं करते हैं, उसके लिए टेकनिकल टीम को रख दिया गया है, वो लोग देखता है, तेर रूल के बियॉंड बोलता है, वही जो रूल के बियॉंड करता है, उसी को मालिक करते हैं, सुना है न, कि लीके लीके गाड़ी चले, लीक छोड़ कर तीन चले, सायर, सुर्मा और सपूद, तो सुर्मा जो है लीक पर चलता है बे, उर अंडर रेगुलेसन चलेगा, अंडर रेगुलेसन चलेगा, तब उमालिक कोंची है, अंडर रेगुलेसन जो होता है, वह नवकर चलता है, सेवक चलता है, उसको रूल के अधीन चलना होता है, न, सस्पेंड हो जाएगा, डिस्चार्ज हो जाएगा, डिस्मीस हो जाएगा, उसको रूल के अंदर चलना है, गरिव गुरु आदमी जो है रूल के देन रहता है ने तो पुलीस पकड़ लेगी कोट का चरी हो जाएगा वो द्योग पती पुंजी पती धनवान वो रूल को करता है वो रूल तोड़ता है यह अपने अनुसार रूल बन बता है वो अपने अनुसार रूल बनाता है कहां गे लो हो अंकीत समझ गई लो कुछ करबो की खली है इसा ही जो है कैमरा लेके गुमते रहो मा यह कहां बा जाहिर इसी है कि मा है तो सुस्राल में ही होगा नया नया साधी किया है लेका आम दो मालकिनी होका रहे मालकिनी को भी दुडूप कराओ उसी जगा आड़ी नपाय आड़ी मौज आजोहार गी इंजाम दो मांजी हराम आर दिस्वाम गौम के ठीक जी तो कहानी के माध्यां से यह सभी चीज़ें तुम लोगों ने जाना टेंडर के लिए हम उसमें तुमको बताए थे कि तुम जो है पबलिक प्रकॉर्मेंट पॉलिसी में तीन धंग से पाटिसिपेट कर सकते हो पहला बताये थे कोटेशन बेस के अधार पर दूसरा बताये थे टेंडर के अधार पर और तीसरा बताये थे जयंग के अधार पर ठीक है तो अभी जो हमने बताया वह टेंडर के अधार पर तुम जो है वहाँ पाटिसिपेट कर सकते हो और असानी से पाटिसिपेट करते हो असानी से पाटिसिपेट तुम कर सकते हो ठीक है जिस कम्प्यूटर पर हम तुमसे बारता लाप कर रहे हैं जिस computer पर बात कर रहे हम इस computer को अगर बजार में तुम जो भी इसका specification है जिस computer से हम तुम लोगों से अभी मुखातिव हैं द्यान से सुनो जिस computer से हम तुम लोगों से मना laptop से मुखातिव हैं जो specification इस laptop का है अगर इसको तुम बजार में खरीदाओगे तो 72,000 में मिलेगा कितना मिलेगा? 72,000 में HP का 12,000 रुपिया में तुमको यह मिलेगा लेकिन इस system को अभी 4 दिन पहले खर जाएंगे पंच्छे दिन पहले यह system को हमने 16,000 में खरीदाओगे कितना में खरीदाओगे? 16,000 में खरीदाओगे यह तोपी की बात बता रहे हैं अखुले आम बता रहे हैं जो specification इस laptop का है अंकितबान अभी जस्टे खरीदाओगे लेपटाओपे को 72,000 में खरीदाओगे काहें कि यह SCST है लोंडा यह SCST लोंडा है तो यह 72,000 रुपिया में खरीद सकता है इससे नाया और इसके computer से advance पलस उससे ज़्यादा जो है इसका जो है इसमें जो है जो इन विल्ट है उससे ज़्यादा हम केतना में खर दे हैं? 18,000 जिससे हम आभी तुमसे बात कर रहे हैं अब बताओ कि railway को जो है अभी जो है राची में DRM के साथ हुआ है Public Procurement Policy का बेटर जस्ट चार-पांस दिन पहले हुआ है ठीक है? जस्ट चार-पांस दिन पहले हुआ है यदि railway को 100 laptop की ज़ुरत होगा तो 25 laptop तो जो है उतियम रजिस्टेशन बला से खर देगा अब बताओ अंकीतवा जो है का यहोँ पैसाबला बन सकता है जो लोंडा 72 आजार में कंप्यूटर खरिता है यह लोंडा कौँची बनेगा पैसाबला? यह नहीं बन सकता है अब मान लेते हैं अंकीतवा को DRM यह चला गया DIA के माध्यम से और DRM ने इसको एस्योर कर दिया कि राची डिवीजन के लिए जो है 100 लेप्टाउप की जवरत है जिसमें 25 लेप्टाउप हम आपसे लेंगे और आपको जो है 5 लाख में देना पड़ेगा तो बताओ अंकीतवाद दे पाएगा कही हो? तो 72 आजार गुना 25 कर दो कितना हुआ? बारा पंदर लाख से ज़्यादा हो जारा आपको देना है आई ही जो है आरक्छनमा और कोटाबला कहेगा जितन दर पाजमान बियांड बोलता है रूल के उपर बोलता है तो अंकीतवाद ध्यान में करेगा कि बताईए एक सो कंप्यूटर में 25 लेप्टाउप हमरा से खरीदना है और हम अपना लेप्टाउप 72 आजार में खर दे हैं तो यह सीधे कल्कुलेशन करेगा 25 गुना 72 आजार तो यह कहेगा कि सर हम कहां से देंगे? पैसा है कहां मेरे पास? लेकिन अजीत सिना को जब कहेगा कि आपको 25 कंप्यूटर देना है पाँच लाख में कहेगा सर हम सारे 3 लाख में दे देंगे सेम सेम ब्रांड सेम जो है सारा चीज एससरीज लगाके सारे 3 लाख में दे देंगे काईगा नई नई सिनाजी पाच लाग का बज़ाट है कम से कम चार लाख नब्बा हजार कर दीजिए काईगा सर आपकी जैसी इच्छा नब्बा हजार सर आपको घूसो दे देंगे हम और पचास हजाट का कमयो लेगा और उसका क्रेडेंसियल भी बन जाएगा आई अंकितवा मत्हा पकड़ के है काँ हो रहा है जितन दर सर सही में जूटे बोलता है ठीक है सेम एकदम जो जो लेप्टॉप को अंकितवा ने 72 अजार में करदा है हमने इसको 18 अजार में खरदा है अब हुआ क्या है यहां हुआ यहां कूछ नहीं है खाली उपर बला जो है देख रहे हो ना जो हमारा लेप्टॉप का है देखा नहीं सकते हैं चुकि कैमरा नहीं गुमेगा बस खाली उपर बला एच पी है अब भीतर में पता नहीं, कौँची-कौँची लगल है, कोई पता आता नहीं है भीतर में है, वो क्या-क्या का लगा है, तुम्रे हाथ में जो मुबाइल है तुम सोच रहे हो कि मेरा एपो का है, बीबो का है, सेमसंग का है, फलना डिमकाना का है, भराम में जी रहे हो वो पबलिक परकॉर्मेंट पॉलीसी बला जो है ना लाखों की संख्या में है अब तोरे हाथ में मुबाइल है तुम रहमीत हो कि हम तो रेपूटेट दोकां से जो है 34,000 में खरदे हैं बस उसका काबारे जो है वो तुमारा है और रिजिनल है बाकी अंदर का सब चीज जो है वो डबाडोल है और रोज आत्मी इस चीजों को कर रहा है और जब मेरा यूट्यूब सुनेगा वारक्षानमा बला कोटा बला क्या गतखिये सब लोंडा कोई दिक मरमीत कर रहा है यही बोलेगा सब बताओना अभी पॉलिक परकुर्मेंट पॉलिसी का बटक हुआ है अभी एंटी पीसी में जो है चत्रा में होने वाला है 27 लोगों को पाटिसिपेट करना है और 27 लोगों से वहां खरीद होना है अब तुम 72 आजार में कम्प्यूटर खरीद रहे हो तो राप बजारे ने पता है कि 18 आजार में कावा मिल रहा है तुम राज अगर बॉल बेरिंग मांगेगा तो तुम तो सिदे का दोगे बजार में तेड़ सो में मिलता है हम आपको 175 में देंगे तो कई ओन नहीं देगा तो राज के खर देगा तो राज काउन खरीदने जा रहा है सभी लोग पबलिक प्रोकुर्मेंट पॉलिसी में भाग लेने के लिए मेरे नंबर पर वाट्स अप करना 9473462273 फिर से एक बार बूल रहे हैं 9473462273 तुम सभी लोगों को लिस्ट प्रोवाइट करा दिया जाएगा जो सेंट्रल PSU को खरीदने के लिए बात दिया है उसको खरीदना ही खरीदना उसमें से पचपच आइटम पांच आइटम उसका तुम लोगों को लोकल उसका मार्केट और मैनुफेक्चरर खोजना है यह हॉम वर्क दे रहे हैं यह हॉम वर्क दे रहे हैं बनना है न उद्योग पती पुझी पती और धनबान तो उद्योग पती पुझी पती और धनबान बनने के लिए तुमको दो पी क्यू में भाग लेना ही पड़ेगा एंक बैंक के चक्कर में नहीं रहो उजो है तेल लगा रहा मथा में तेल लगाता है तुरा पास हाई तो तुरा देगा नए तो नए देगा रह पापवा बार बार तुं खेनी का ही रोक देता है अच्छा लगा वो खेनी लगावो जा बडियांस लगावो चूना ज्यादा डाली का ने तो बैटरी डाउन हो इसता हो तो फिर हुए इसनी सुनता ही के नाव है अब आज आ रहा है न जी ठीक है सभी लोग जो है वाट्सअप करके पबलिक परकॉर्मेंट पॉलिसी में खरिदने वाले 358 आइटम्स का उलिस्ट मांगना है और उसको एक एक लाइन से पढ़ना है पलस उसमें यह देखना है कि तुम्हारे अगल बगल में तुम्हारे जीले में किस किस चीजों का मैनुफेक्चरिंग होता है ठीक है और मैनुफेक्चरिंग होकर करके तुम एजे सप्लायर तुम उसमें पाटिसिपेट करना है कहानी हम बता भी दिया है यूट्यूब पर मौजूद भी रहेगा यह वीडियो तिन चार बार सुन सुन के सुन सुन के तुम लोगों को करना है और पुंजी को जो है उपराना समय समय पर हर एक राजियों में जितने भी सेंट्रल पी एस यूज है वस्थ जो है पी-क्यू के लिए पब्लिक पर्कॉर्मेंट पॉलिसी के लिए टाइम टू टाइम नॉटिफिकेशन करता है पर ति एक दिन जो है उसका जो है टेंडर निकलता है टेंडर के लिए तुम लोग फिजिकल आके ट्रेंडिंग ले सकते हो दो जल्दी दो ठीक है फिजिकल ट्रेनिंग ले सकते हो और अपने से जो है तुम लोगों को करना है ना यह है लेप्टाप कोई बात नहीं अंदाज करो कि एक बड़ी हाँ लेप्टाप जो है तुमको अब तुम कहोगे कि सर टेंडर करने के लिए हम लोग तुमरे हाथ में जितना का मुबाइल है ना मुबाइल से देख रहे हो ना जड़ा लेप्टाप लेते हो अज़ा थोड़ा उठा के ले आओ ना फिर इसने करके दे देना तुम लोग के पास अगर कहोगे कि मेरे पास सिस्टम नहीं है तो जितना माहगा मुबाइल तुमारे हाथ में है ना उससे वान भाइक होर्त पर जो है लेप्टाप मिलता है देखो ये लेप्टाप देख रहे हो अब बता दाम इसका बता सकते हो जब ये इतना बड़ा सिस्टम जिससे हम बात कर रहे हैं अंदाज करो चार पाँच है जार एकदम नहीं है आपना सिस्टम है मुबाइल से सस्ता है तर जगा जानोगे तब नहीं जगा जानोगे टेंडर काप सीख लोग बूर आ करके दस-दस लड़का मिल के जतना चेला लोग है ट्रेनिंग ले लो उसका उद्ध्यम रजिस्टेशन फिरी जीस्टी में तनिमनी पैसा लगेगा जाती परमान पत रहिए है कलास थिरी रजिस्टेश उसका जो है डिजिटल सिगनेचर का थोड़ा पैसा लगेगा इसके बाद सुरू हो जाओ अगर पैसा रोक दिया तो भारी दिर्कट उसब को हो जाएगा उसके लिए MSME समाधान भी है जो पैसा रोक नहीं सकता है तुमारा बस यहां से उठाओ वहां डाल दो रेपर तुमारी कितना बड़ी आउला बात है क्यों नरंदर जै अब अगले रविवार को हम कोटेशन बेस और जैम पर कैसे करेंगे बाकी सब जो है ट्रेनिंग के माध्याम से गब सब के माध्याम से लगभग बता दिया है कैसे करना है ठीक है न जी इतना समझाने के बाद भी यदि तुम लोग जो है पब्लिक प्राइबेट पाटनर्शिप सिस्टम में और पब्लिक परकॉर्मेंट पॉलिसी में भाग नहीं लोगे तब अब हम क्या कर सकते हैं क्या अंकित है न माहे सिस्टी के एगो आरक्षानमा वला आपको टावला जो है नोकरबास से पुछा कि आपकी सेलरी क्या है बड़ा क्या बाट करने है पहुने डूला एक लग पचेट्टर हजार मैं नहां है कहा तब तो आप अमिर्का और अस्टिलिया गुमते होंगे का ने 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 गर्मी के छुप्टी में मेरा प्लान फिक्स रहता है का क्या का सवस्रार जाएंगे पिछले साल अमिर्का नहीं गए इस बार अस्टिलिया नहीं जाएंगे क्या होगा सवस्रार नहीं जाएंगे तो डिकट नहीं हो जाएंगा समझ रहो अंकेट पिछले साल अमिर्का नहीं गए इस बार अस्टिलिया नहीं जाएंगे अगला साल यूरोप नहीं जाएंगे क्या बिगड़ेगा सवस्रार जाएंगे सरकारी नोकरबा के आरक्षनमा उला के नोकरबा सब के बाल बच्चा का देख लो पारे मंटू यतना मोटा हो गए हो जी दस बज़े तक सोते हो सवेरे उट के गोमने उमने क्यों नहीं जाते हो ए अंकल जब धर्ती गोमिये रहा है तो हमरा गोमने का कौन जब रहता है धर्ती तो गोमिये रहा है हम का हैल गोमें है जी नहीं तब तसिना जी बर्मा जी सर्मा जी तिवारी जी ओ अजा जी उपध्याई जी जैसवाल जी गुपता जी बर्नवाल अगरवाल तिकड़ीवाल सब उद्योग बानी चे वेपार करिये रहा है तो एसी एस्टी का हील करेगा यह लोग में एमपेल पीएसडी करके देखेगा कि मास्टर उस्टर के करना बाहली है इंजिनियरिंग अम्बिये मास कम्निकेशन इसब कारूर के देखेगा गुरूब डी का करना बाहली ताहली है इस अब देखेगा इस अब को पॉलिक प्रकॉर्मेंट पॉलिशी, पॉलिक पाटनर, प्राइबेट पाटनर्शिप इसब से क्याले निदिनी है इस सब को जो है उद्योग पति पुंजी पति अधन्वान बनना है इस सब को तो जो है सरकारी नोकरवा राजनितिक दललवा बनना है पाजी एक तुई धनवान है गोरी अब बांकी सब चंडाल ताली बजाओ हाँ एक तुई धनवान है गोरी अब बांकी सब चंडाल नर्शारी कंगाल कामा है मेरे प्यारे दलित अधिवासी उदम्यो इस्टेकोल्डर दलित इंडस्ट्रीज एसोसियेशन का एक मात्रु देश अपने समुदाय अनुसुचित जाती जन जाती के लोगों का आर्थिक ससक्ती करन करना है इसके लिए आपको उद्योग बानीजे बैपार को अपनाना होगा अता आप उद्योग बानीजे बैपार के प्रेरित हों और अपने समुदाय को भी उद्योग बानीजे बैपार के लिए प्रेरित करें हम हर एक रविवार को निर्धारीत समय पर उद्योग बानी जबेपार से समंदित विविन नीतियों और योजनावें जो केंद्र और राज्य सरकार से समंदित होता है उसको ले करके आते हैं आज बिर्शा भगवान का सहाधत दिवस है और बिर्शा भगवान की सहाधत दिवस पर हमारा यह करतब बनता है कि वह जो है समाज उठ्थान के लिए समाज के लिए उन्होंने अपना बलिदान दिया है तो कम से कम गैर अनुसुचित जाती और जंजाती के लोगों सहीत अपने समुदाय को भी उनकी सहादत और उनकी बलिदान के विशे में बताना है और समझाना है और उनको जो है याद करना है ताकि हमारे आने वाले भावी पीड़ी हमारे जो महापुरूस समाज उठान के लिए बलिदान दिये हैं उनको याद कर सकें समस्त सुपकामनाओं के साथ आज इतना ही हम अपने महापुरूस वावासा भीमरावमेटकर मन्यवरकासी राम विर्शा मुंडा तिलका मांजे सिद्धू कानू एवं जितने भी जाने अंजाने दलित आदिवासी समुदाई के महापुरूस हैं उन समस्त महापुरूसों के प्यारे नाम लेकर आज के उद्धमी पाट साला का समापन की गोसना करता हूं अगले रविवार को नई बीसियों के साथ निर्धारित समय पर हम पुना मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद आप लोग खुस रहिए मस्त रहिए और आर्थिक क्रांती के बसों पर सबार हो करता हूं दिरसा एक बार एक बार फिर से जनम लेओ ये बीरसा फिर से करू युल गुला निरे दिरसे करू युल गुला निरे एक बार एक बार फिर से जनम लेओ ये बीरसा फिर से करू युल गुला निरे दिरसा एक बार एक बार फिर से जनम लेओ ये बीरसा फिर से करू युल गुला निरे दिरसे करू युल गुला निरे